Hello everyone, how are you all, कैसे हैं आप सब? Vidhik Shiksha के सेगमेंट में आपके साथ हूं आपका मित्र मैं मनमोहन जोशी, और आज मैं बात करूंगा सेक्शन 482 सीआरपीसी के बारे में। और हम स्पेसिफिकली जानेंगे 482 से रिलेटेड लेटेस्ट फैसले, लेटेस्ट जजमेंट क्या है सुप्रीम कोर्ट के। तो पहले तो आप ये समझ लें कि सेक्शन 482 सीआरपीसी में हाई कोर्ट्स के Inherent Powers हैं। तो Inherent पावर क्या होते हैं आप समझें। Inherent पावर होते हैं अंतर्निहित शक्ति, ऐसी शक्ति, ऐसा पावर जो कोई देगा नहीं, जिसका उल्लेख कहीं नहीं है, बियॉन्ड लॉ जाकर के जब नेचुरल लॉ ऑफ जस्टिस को फॉलो करके एंड्स ऑफ जस्टिस को सिक्योर करने के लिए, न्याय के हित को सुनिश्चित करने के लिए जब कोई कोर्ट अपने कार्य करता है तो हम कहते हैं उसने Inherent पावर को यूज किया है। लेकिन जब कभी हम Inherent पावर की बात करते हैं तो Inherent पावर आर्बिट्ररी यानी मनमाना नहीं होगा। अंतर्निहित शक्ति का यह मतलब नहीं है कि शक्ति का मनमाना उपयोग किया जाए या दुरुपयोग किया जाए। Inherent power misuse of power नहीं है, ये आर्बिट्ररी पावर नहीं है। तो Inherent पावर क्या है आपको मैंने बहुत ब्रीफ में समझाया। सुप्रीम कोर्ट ने क्या जजमेंट्स दिए हैं इससे रिलेटेड मैं आपको कुछ लेटेस्ट जजमेंट बताता हूं 2019 के, आप देखें स्लाइड्स में आपके सामने। तो एक केस है Anand Kumar Mohta versus state, Delhi government का ये केस है। कोर्ट ने कहा एफआईआर रद्द करने की याचिका पर विचार किया जा सकता है, भले ही याचिका के लंबित रहने पर चार्जशीट दायर कर दी गई हो। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट यह माना है कि हाई कोर्ट सेक्शन 482 सीआरपीसी के तहत कोई अगर याचिका दायर की गई है जिसमें एफआईआर को रद्द करने की मांग की गई है, उस पर विचार कर सकता है, भले ही उसके पेंडेंसी के समय चार्जशीट पेश कर दी गई हो। इस धारा के शब्दों में ऐसा कुछ भी नहीं है जो न्यायालय की शक्ति के प्रयोग को, न्यायालय की प्रक्रिया के दुरुपयोग या मिसकैरेज ऑफ जस्टिस को केवल एफआईआर के चरण तक प्रतिबंधित करता हो। यह कानून का सिद्धांत है कि हाई कोर्ट जब डिस्चार्ज एप्लीकेशन ट्रायल कोर्ट के पास लंबित हो तब भी सीआरपीसी के सेक्शन 482 के तहत अपने अधिकार क्षेत्र का उपयोग कर सकते हैं। फिर एक केस आया नारायण मल्हारी थोरट वर्सेस विनायक देवराव भगत का। इस मामले में कोर्ट ने कहा कि हाई कोर्ट इन्वेस्टिगेशन पूरा होने से पहले मेंस रिया की जांच नहीं कर सकता। मेंस रिया का मतलब है दुराशय, गिल्टी इंटेंशन। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट ये बात कही कि इन्वेस्टिगेशन के पूरा होने से पहले हाई कोर्ट आरोपी द्वारा सेक्शन 482 सीआरपीसी के तहत दायर याचिका में इस पहलू पर नहीं जा सकता कि आरोपी की ओर से मामले में अपेक्षित मानसिक तत्व, जिसे मेंस रिया कहते हैं, या इंटेंशन मौजूद था या नहीं। तो नारायण मल्हारी थोरट वर्सेस विनायक देवराव भगत के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट किया कि अन्वेषण या इन्वेस्टिगेशन के पूरा होने से पहले कोई हाई कोर्ट आरोपी द्वारा सेक्शन 482 सीआरपीसी के तहत दायर किसी पिटीशन में इस पहलू पर नहीं जा सकता कि आरोपी की ओर से मामले में अपेक्षित मानसिक तत्व दैट इज मेंस रिया या आशय इंटेंशन था या नहीं था। तो एक लेटेस्ट केस और है हमारे पास में, Mohammad Alauddin Khan versus state of Bihar. इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट किया कि शिकायतकर्ता और अभियुक्तों के बीच सिविल मामले की पेंडेंसी आपराधिक मामले को खत्म करने का कारण नहीं हो सकती। तो जैसा कि हम जानते हैं, रेस जुडिकेटा या डबल जेपार्डी के लिए आधार है कि पहले से कोई सिविल मामला अगर सिविल कोर्ट ने डिसाइड कर दिया है तो उन्हीं पक्षकारों के बीच उन्हीं आधारों पर कोई नया मामला नहीं चलाया जाएगा। और अगर मान लेते हैं किसी सेम फैक्ट्स पर सेम पार्टीज के बीच किसी क्रिमिनल केस को कोर्ट ने डिसाइड किया है तो उन्हीं फैक्ट्स पर वापस से कोई दूसरा क्रिमिनल केस कोर्ट में नहीं लाया जा सकेगा। सिविल केस के बारे में प्रोविजन मिलता है सीपीसी 1908 सेक्शन 11 में और क्रिमिनल केस के बारे में सेक्शन 300 सीआरपीसी प्रोविजन करती है। लेकिन क्या सिविल केस के पेंडिंग रहते हुए क्रिमिनल केस लाया जा सकता है? तो हाई कोर्ट ने अगर सेक्शन 482 के पावर का यूज करके क्रिमिनल केस लॉन्च करने के लिए प्रोहिबिट कर दिया है तो सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट कर दिया है इस केस में कि ऐसा नहीं हो सकता, सिविल केस के पेंडिंग रहते रहते क्रिमिनल केस लाया जा सकता है। फिर एक केस आया दिनेश भाई चंदू भाई Patel versus state of Gujarat का मामला। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा, देखा गया है कि इस हाई कोर्ट सीआरपीसी के सेक्शन 482 के तहत निहित शक्तियों का प्रयोग करते हुए यह जांचने के लिए कि क्या एफआईआर की तथ्यात्मक सामग्री किसी भी प्राइमा फेसी कॉग्निजेबल केस का खुलासा करती है या नहीं, एक जांच एजेंसी की तरह काम नहीं कर सकता है और न ही हाई कोर्ट यह अपनी अपीली अदालत की शक्तियों का प्रयोग करके कर सकता है। तो कोर्ट ने स्पष्ट कर दिया कि 482 सीआरपीसी के तहत जो शक्तियां इनहेरेंट पावर हाई कोर्ट के पास में हैं, उसमें वह जांच एजेंसी की तरह काम नहीं कर सकता। यह मामला है दिनेश भाई चंदूभाई पटेल वर्सेस स्टेट ऑफ गुजरात। फिर एक केस आया हमारे पास Jitendra Kumar Jitendra Singh versus state of Bihar. इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट किया कि सेक्शन 482 के तहत, सीआरपीसी के तहत यदि कोई पिटिशन, कोई याचिका कोर्ट में आई है तो उसे अनुमति देने या स्वीकार करने का कारण हाईकोर्ट को बताना होगा। Professor R K Vijay Sarathi versus Sudha Sitaram के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट किया कि हाईकोर्ट को यह जांच करनी चाहिए कि क्या कंप्लेन एक सिविल केस है जिसे आपराधिक मामले की शक्ल दी जा रही है। कोर्ट ने स्पष्ट किया कि जहां कंप्लेन पढ़ने भर से किसी अपराध का गठन करने के लिए आवश्यक सामग्री बनती हुई मालूम नहीं पड़ती है, वहां आपराधिक कार्यवाही का चलने देना अदालत की प्रक्रिया का दुरुपयोग होगा, जिसे खारिज किया जा सकता है। न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति हेमंत गुप्ता ने अपने फैसले में स्पष्ट किया कि हाईकोर्ट द्वारा सीआरपीसी के सेक्शन 482 के तहत अपने अधिकार क्षेत्र के अभ्यास में, एक्सरसाइज में यह जांचना आवश्यक है कि क्या परिवाद या कंप्लेंट में बताए गए आधार दंड संहिता के तहत अपराध को गठित करने के लिए आवश्यक सामग्री का गठन करते हैं या नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने आगे कहा कि अपराध के लिए यदि आवश्यक सामग्री नहीं है तो सीआरपीसी के सेक्शन 482 के तहत अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हुए हाई कोर्ट आपराधिक कार्यवाही को रद्द कर सकता है। फिर एक केस हमारे पास आया Atul Shukla versus state of Madhya Pradesh का। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने स्पष्ट किया कि उच्च न्यायालय निहित शक्तियों का इस्तेमाल करते हुए आदेशों, निर्णयों की समीक्षा, पुनरीक्षण, संशोधन नहीं कर सकता। तो ये कुछ केसेस आपने देखे जिसका संबंध सेक्शन 482 सीआरपीसी के तहत था कि कोई भी हाई कोर्ट इनहेरेंट पावर का जब यूज करे तो इन गाइडलाइंस को ध्यान में रखे और अपने पावर का मनमाना यूज न करे, बल्कि न्याय के हित को सुनिश्चित करने के लिए to secure the ends of justice अपने अधिकारों का उपयोग करे। उम्मीद करता हूं सेक्शन 482 से रिलेटेड ये लेक्चर आपको बहुत पसंद आया होगा। सफिशिएंट कंटेंट है, आप इसके नोट्स बना चुके होंगे, नहीं तो वापस से देखिए और नोट्स बनाइए। मोस्ट इंपॉर्टेंटली जुड़े रहिए अपने फेवरेट चैनल Vidhik Shiksha से। सशक्त बनिए, जागरूक बनिए, लाइक शेयर कमेंट तो करते रहिएगा। Have a nice time, take care, bye bye.